जब भी हम अपनी ब्लॉगर या वर्डप्रेस की पोस्ट को गूगल में इंडेक्स करना चाहते हैं तो गूगल सर्च कंसोल में आके यूआरएल इंस्पेक्शन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे अपना यूआरएल टाइप करके एंटर प्रेस करते हैं और उसके बाद मैक्सिमम यही प्रॉब्लम होती है कि हमारी जो वेबसाइट है, हमारी जो पोस्ट है वो गूगल के अंदर इंडेक्स नहीं होती। और आज मैं आपको बताऊंगा कि google api के थ्रू आप कैसे अपनी किसी भी पोस्ट को बहुत ही आसानी से 24 घंटे के अंदर इंडेक्स कर सकते हैं। वैसे तो टाइमिंग होता है 24 से 48 आवर्स, पर 24 आवर्स के अंदर मैक्सिमम आपकी पोस्ट गूगल के अंदर इंडेक्स हो जाएगी। उसके लिए आपको गूगल में जाना है, वहां पर लिखना है कंसोल डेवलपर गूगल। आप ये जो फर्स्ट लिंक देख रहे हैं इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आपका ये पेज ओपन होगा। सबसे पहले तो आपने यहाँ से अपनी कंट्री को सिलेक्ट करना है। वैसे तो ये बाय डिफॉल्ट ले लेगा, बाई चांस अगर कोई गलत कंट्री आ रही है तो आप अपनी कंट्री को सिलेक्ट करें, I agree के ऊपर टिक करें और एग्री एंड कंटिन्यू के ऊपर आपने क्लिक करना है। उसके बाद राइट साइड में आपको एक ऑप्शन दिख रही है क्रिएट प्रोजेक्ट, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट का नाम देना है। मैं यहाँ पे लिख दूंगा google api index, जिससे मुझे ये याद रहेगा कि जो ये एपीआई है मैंने किस पर्पस के लिए बनाई है। हो सकता है आने वाले टाइम में मैं एक या दो एपीआई की और जनरेट करूं, तो नाम से मुझे याद रहेगा। उसके बाद आपने क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे मेरी एपीआई का नाम आ गया, google api index जो मैंने नाम रखा था। नेविगेशन मेन्यू के ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ से I am and admin के ऊपर जाएंगे और उसके बाद सर्विस अकाउंट्स के ऊपर आपने क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ रही है क्रिएट सर्विस अकाउंट, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। ठीक ऐसे ही स्टेप्स को फॉलो करने हैं। अगर आपने एक भी मिस्टेक करी तो आपकी google api क्रिएट नहीं होगी। यहाँ पे आपको नाम देना है। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने सर्विस नेम दे दिया, जो आप नाम ऊपर देंगे नीचे ऑटोमेटिकली वो टाइप हो जाएगा। यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन लिखनी है जैसे मैंने लिखी है। ये सब फिल करने के बाद क्रिएट एंड कंटिन्यू के ऊपर आपने क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपने अपना रोल सिलेक्ट करना है, इस एरो पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपने ऑनर को सिलेक्ट करना है। फिर से आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आपने डन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक ईमेल दिख रहा है जो भी आपने क्रिएट करा था, इस पूरे ईमेल आईडी को आपने कॉपी करना है और अपने नोटपैड में जाके आप इसे पेस्ट कर ले। और उसके बाद आप ये जो थ्री डॉट देख रहे हैं इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा है मैनेज कीज, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऐड की की ऑप्शन आ रही है, इसमें आपने जाना है और यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे क्रिएट न्यू की।
यहाँ पे आपको एक जेसन फाइल मिल रही है, इसी को बाय डिफॉल्ट आप टिक रहने दें और क्रिएट के ऊपर आप क्लिक करें। यहाँ से आप देखेंगे मेरी जेसन फाइल डाउनलोड हो चुकी है। अब यहाँ से आपका google api key जनरेट हो चुकी है। एक पार्ट फिनिश हो गया, अब दूसरा पार्ट है Google search console. Google search console के अंदर आपने साइन अप करना है और जिस वेबसाइट के अंदर आप google api को ऐड करना चाहते हो, उसकी पोस्ट को Google में जल्दी रैंक करना चाहते हैं, अगर आपकी मल्टीपल वेबसाइट्स है Google सर्च कंसोल में, तो उस वेबसाइट को आप सिलेक्ट करें जिसकी पोस्ट आप जल्दी इंडेक्स कराना चाहते हैं। मैंने अपनी वेबसाइट को सिलेक्ट करा, उसके बाद पेज को थोड़ा सा नीचे करूंगा साइड से, यहाँ पे सेटिंग्स की ऑप्शन है, उस पर मैंने क्लिक करा। उसके बाद सेकंड ऑप्शन मिल रही है यूजर्स एंड परमिशन की, इसके ऊपर मैंने क्लिक करा। राइट साइड में ऐड यूजर की ऑप्शन मिल रही है, यहाँ पे आपने क्लिक करना है और जो ईमेल आईडी मैंने आपको कहा था सेव करके रखो, उसको यहाँ से आप कॉपी करेंगे और यहाँ पे आप पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आपने परमिशन में यहाँ पे ऑनर देना है। अगर आपको याद हो जब हम google api key को जनरेट कर रहे थे तो वहां पे हमने ऑनर को सिलेक्ट करा था। उसके बाद आपने ऐड के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे मेरी API key ऐड हो चुकी है। ऐड होने के बाद आपने अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में लॉगिन करना है, सेम उसी वेबसाइट में जिसकी पोस्ट आप Google में इंडेक्स कराना चाहते हैं। प्लगइन्स में जाएंगे, ऐड न्यू पे जाएंगे और सर्च में लिखेंगे इंस्टेंट इंडेक्सिंग। आपको ये फर्स्ट प्लगइन दिखेगा, रैंक मैथ की तरफ से ये प्लगइन है। यहाँ से आपने इसे इंस्टॉल करना है। आप देखेंगे एक लाख से ज्यादा इसकी एक्टिव इंस्टॉलेशन है और नीचे चेक जरूर करें कि आपके वर्डप्रेस के वर्जन के साथ ये कंपैटिबल है या नहीं। उसके बाद आपने इस प्लगइन को एक्टिवेट करना है। प्लगइन एक्टिवेट होने के बाद लेफ्ट साइड में आपको रैंक मैथ की ऑप्शन दिख रही है, उसके नीचे लिखा है इंस्टेंट इंडेक्सिंग, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे Google instant indexing API setting में डायरेक्ट ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपको ये जेसन फाइल अपलोड करने के लिए कह रहा है। अगर आपको याद हो तो google api जनरेट करते हुए लास्ट में हमने जेसन फाइल को डाउनलोड करा था, उसी को हम यहाँ पे अपलोड करेंगे। चूज फाइल पे मैंने सिलेक्ट करा और अपनी जेसन फाइल को यहाँ से अपलोड करा। अब यहाँ पे आपको पोस्ट पेजेस इसके ऊपर सिलेक्ट करना है और सेव चेंजेस के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब आपने अपनी वेबसाइट को ओपन करना है और अपनी उन पोस्ट के यूआरएल को कॉपी करें जिसे आप जल्दी इंडेक्स कराना चाहते हैं। मैं अपनी वेबसाइट ओपन कर चुका हूं, अपनी पोस्ट को भी ओपन कर लिया है। पोस्ट ओपन करने के बाद ऊपर जो यूआरएल आ रहा है मैंने इसे यहाँ से कॉपी करा और इसको यूआरएल इंस्पेक्शन में जाके एक बार मैं चेक करता हूँ क्या ये अभी इंडेक्स हुआ है कि नहीं। यहाँ पर आप देखेंगे ये मेरा इंडेक्स हो चुका है, पर आपके केस में ऐसा नहीं होगा क्योंकि मेरी वेबसाइट बहुत पुरानी है। तो मैं अगर कुछ भी नहीं करता तो भी मेरी वेबसाइट के जो यूआरएल होते हैं, पोस्ट के यूआरएल, वो 24 आवर्स के अंदर इंडेक्स हो जाते हैं। पर अगर आपके केस में इंडेक्स नहीं हो रहे तो अब आपको क्या करना है मैं आपको वो बताता हूँ। यूआरएल कॉपी करने के बाद वापस आप अपने इस प्लगइन में आएंगे, कंसोल में जाएंगे।
और यहाँ पे आपकी वेबसाइट का लिंक होगा, उसे आप डिलीट कर देंगे और एक एक करके अपनी वेबसाइट के जो लिंक है उसे आप यहाँ पे पेस्ट करेंगे। जैसे फर्स्ट लिंक को मैंने यहाँ पे पेस्ट करा, उसके बाद मैं अपने होम पेज में जाऊंगा, रैंडमली मैं किसी भी अपनी पोस्ट के लिंक को कॉपी करूंगा और नीचे नेक्स्ट लाइन में मैं उसे पेस्ट करूंगा। उसके बाद आप इसे बाय डिफॉल्ट यहीं पे टिक रहने देंगे, आप अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे यूआरएल पेस्ट करते जाएं और उसके बाद सेंड टू एपीआई के ऊपर आप क्लिक करें। यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास 403 का एरर आ चुका है। ये एरर इसलिए आया क्योंकि मैंने google api key को जनरेट तो कर दिया पर उसे अभी तक एनेबल नहीं करा। तो एनेबल करने के लिए यहाँ पे आपको जो यूआरएल दिया हुआ है उस पूरे यूआरएल को आपने कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद वापस आप अपने इस डैशबोर्ड में आएंगे और यहाँ पे उस यूआरएल को आपने पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एक एनेबल की ऑप्शन मिलेगी, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। लगभग 10 से 15 सेकंड्स लगेंगे इसको एनेबल होने में। उसके बाद ये ऑटो रीडायरेक्ट करेगा एक न्यू पेज में, जहां पे मैसेज आएगा कि आपकी google API key enable हो चुकी है। अब यहाँ से वापस हम अपने वर्डप्रेस में आएंगे और सेंड टू एपीआई की के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास सक्सेस का मैसेज आ चुका है कि गूगल की एपीआई की सिर्फ जॉब पोस्टिंग और लाइव स्ट्रीमिंग स्ट्रक्चर्ड डेटा के लिए है, और अगर आपकी कोई दूसरी वेबसाइट है तो उसके लिए आप साइट मैप को यूज कर सकते हैं। पर मेरी एक नई वेबसाइट थी जिसकी पोस्ट गूगल में इंडेक्स नहीं हो रही थी, तो मैंने इस एपीआई के थ्रू अपनी ब्लॉग पोस्ट को भी इंडेक्स करा है। बाकी अगर आप इसे यूज करना चाहते हैं तो जरूर करें।